नवाब मुजफ्फर जंग की मृत्यु के बाद पुत्र इमदाद हुसैन नासिर जंग को बनिगरानी अमीनुद्दौला शासक नियुक्त किया गया। इस समय नासिर जंग की अवस्था तेरह या चौदह वर्ष की थी। अगस्त माह सन 1831 में नवाब अमीनुद्दौला ने लार्ड विलियम साहब के सामने यह प्रस्ताव रखा कि नवाब की मुहासिल की आमदनी के अतिरिक्त नवाब को मुबलिक पचास हजार रूपा सालाना वजीफा और मिलना चाहिए और रियासती मामलात जैसे मालगुजारी की वसूलियाबी तथा अन्य प्रबंधक मामलात कंपनी के सुपुर्द होने चाहिए। असल में अमीनुद्दौला ने अपने भतीजे इमदाद हुसैन नासिर जंग से धोखा कर बरेली शहर में एक नए इकरारनामे पर दस्तखत करा दिए। इकरारनामा के अनुसार फर्रुखाबाद प्रांत और उससे संबंधित सब कुछ सदैव के लिए आनरेबल ईस्ट इंडिया कंपनी के सुपुर्द करवा दिया। ऐसा करा के अंग्रेजों को भारत में पैर जमाने का मौका दे दिया। नतीजा अब नवाबों को कलेक्टर की मंजूरी लेनी पड़ती थी। अर्थात अब नवाब का प्रशासन से कोई संबंध नहीं रहा। ये वास्तव में फर्रुखाबाद में बंगश शासन का अंत था। नवाब नासिर जंग बचपन से ही संजीदा नहीं था। रियासत का प्रबंध तो अमीनुद्दौला देखता था और नासिर जंग अपना समय गवैयों के बीच गुजारता था। स्वयं भी गाने के फन में माहिर था। वह एक अच्छा गवैया था। शायरों और गवैयों का एक मासिक जलसा किले में हुआ करता था। बाकी समय वह पतंगें उड़ाने में और तीतर लड़ाने में खर्च करता था। उन्हीं दिनों नवाब को इस प्रकार के खेलकूद में व्यस्त पाकर मराठों ने शहर पर चढ़ाई कर दी। फर्रुखाबाद और फतेहगढ़ के लोगों को मराठों ने खूब लूटा। कस्बों व देहातों को आग से जला डाला। आखिरकार नवाब की मस्ती की नींद टूटी। उसने स्वयं और अपने अंग्रेज अधिकारियों की सहायता से मराठों को खदेड़ दिया। मराठा सरदार होलकर पिपरगांव के रास्ते भागा। उसका पीछा नवाब की फौज तो कर ही रही थी। इलाके के हिंदू मुसलमान जमींदारों ने रास्ते में घेर लिया। इसके घोड़े व दीगर सामान रसद आदि छीन ली। उसकी एक अष्टधातु की मूर्ति और उसका नकारा भी छीनकर उसको भागने पर मजबूर कर दिया। नासिर जंग के समय फतेहगढ़ में तोपखाना व सिक्के ढालने की टकसाल भी थी। सन 1814 में रेवेन्यू बोर्ड में नवाब के मकान की सजावट का साठ हजार रुपये सालाना स्वीकार किया था। नवाब की सन 1814 में मृत्यु हुई। यद्यपि उसने 20 साल की उम्र पाई, फिर भी वह अपनी बहुत सी यादगारें छोड़ गया। उसने फर्रुखाबाद के किले के अंदर नक्कारखाना और दूसरा नक्कारखाना इमामबाड़े के अंदर बनवाया था। चंद अस्तबल तोरणद्वार पर किले के पूरब में जो सड़क करबला को जाती है उस पर बाजार नासिरगंज बनवाया था। एक मस्जिद का निर्माण भी करवाया था जो पाईबाग को जाते समय पड़ती हैं। पाई बाग में एक निहायत ही उम्दा कोठी का निर्माण कराया था। उसके आगे एक छोटी सी नहर निकाली गई थी। होली के अवसर पर कोठी से इस तालाब में कई रंग छोड़े जाते थे। लोग खूब रंग खेलते थे।
शाम को पाई बाग में मेला लगता था। नासिर जंग खुद जनता को दर्शन देता। यह कोठी दीपावली से लगा सुंदर दूज के मेले तक सजी रहती थी और रंग बिरंगी रोशनियां जलाई जाती थीं। होली पर इस कोठी में एक सप्ताह पूर्व रंग शुरू हो जाते थे। इसको भी अपने दादा अहमद खां की भांति फाग सुनने का बहुत शौक था। नासिर जंग फाग सुनाने वालों को दिल खोलकर इनाम दिया करता था। यह कोठी बसंत ऋतु पर भी गेंदे के फूलों के हारों से दुल्हन की भांति सजाई जाती थी। यह बंगश परिवार का अंतिम राजकुमार था। नासिर जंग की मृत्यु के उपरांत उसका बेटा नवाब खादिम हुसैन खां उर्फ शफकत जंग उसका उत्तराधिकारी नियुक्त हुआ। गद्दी पर आसीन होने के समय उसकी अवस्था 10 वर्ष की थी। कहते हैं उसने गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया से दिल्ली में मुलाकात की और वहीं पर सन 1843 में उसकी मृत्यु हुई। कहा जाता है कि उसकी मौत चेचक निकलने से हुई। उसी समय के कुछ लोगों का कहना है कि उसको जहर दिया गया था। शफकत जंग का बेटा नवाब तजम्मुल हुसैन खां गद्दी नशीन हुआ। गद्दी पर आसीन होते समय उसकी अवस्था केवल एक वर्ष की थी। होश संभालने के बाद सीमित आदमियों के साथ उसने फर्रुखाबाद को खूब रौनक दी। बाजार सजे, कपड़े, सूत, तांबा पीतल के बर्तनों के उत्पादन में बढ़ोतरी हुई। आम आदमी में खुशहाली हुई। कारोबार में बढ़ोतरी कारण उजड़े घर आबाद हुए। शेरो, शायरी, ज्ञान व साहित्य को प्रोत्साहन मिला। उसके युग में गालिब जैसा शायर फर्रुखाबाद आया और उसने नवाब तजम्मुल हुसैन खान मुइनुल मुल्क की शान में एक अनोखा कसीदा लिखा जिसका केवल एक ही शेर काफ़ी है। डॉट जमाना उसके अहद में है महबे आराइश, बनेगे और सितारे अब आसमां के लिए। नवाब तजम्मुल हुसैन खां की सन 1848 में केवल 24 वर्ष की उम्र में ही मौत हो गई। अपने अगले अंक में हम तफज्जुल हुसैन साहब की नियुक्ति के बारे में बात करेंगे।